हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. दोस्तों आज आपके लिए नारियल के लड्डुओं की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ ना जो लगभग 100-200 साल पुरानी है। इसमें घी नहीं डलेगा और इसमें चीनी नहीं डाल रहे हैं, गुड़ वाले लड्डू बना रहे हैं। बहुत ईजी, अगर आपके बच्चों के एग्जाम आ रहे हैं, कुछ उन्हें अच्छी ताकत की चीज़ खिलाना चाहते हैं, आपके घुटनों में, जोड़ों में, कमर में दर्द रहती है, आपको याददाश्त की कमज़ोरी हो रही है, तो चलिए आज ये लड्डू की रेसिपी देखिए और जल्दी से बनाइए। क्या लेना है, गोला ले लीजिए। हमने गोला लेना है, जो सूखा नारियल मिलता है वो लेंगे और 3-4 नारियल ले लीजिए आप, मुट्ठी दो मुट्ठी बादाम, एक मुट्ठी काजू ले लीजिए। तो हम इसमें बादाम काजू मिलाने वाले हैं। साथ ही जो हमारे दिमाग को ताज़ा रखती है वो है खसखस। तो खसखस आप 12 महीने खा सकते हैं, सर्दी और गर्मी। तो खसखस लेंगे, 100 ग्राम मैंने खसखस ली है, 100 ग्राम मैंने मगज़ ली है। चारों मगज़ ले सकते हैं या खरबूजे के या तरबूज के आप बीज जो आपको अवेलेबल मिल रहे हैं वो ले लीजिए। साथ ही इसमें तिल मिलाने वाले हैं। तिल दिमाग के लिए भी अच्छे होते हैं, वैसे भी गर्माइश रखते हैं। तो तिल लेंगे, गोला लेंगे, काजू बादाम लेंगे और इन्हें एक तरफ रखते हैं। और इस रेसिपी में आटा गूंदा हुआ भी हमें चाहिए, तो गूंदा हुआ आटा भी हमें थोड़ा सा चाहिए होगा। साथ ही गुड़, हम लड्डू को मीठा करेंगे गुड़ के साथ। तो गुड़ ले लेते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो जैसे मैंने कोई दो ढाई सौ ग्राम आप गुड़ ले लीजिए। अब जो हमारी ये जो ड्राई चीज़ें हैं ना, बादाम काजू जो भी हमारी हमने तिल वगैरह लिए, इन्हें आप लेकर मिक्स कर कर रख लीजिए। और गोला लेना है हमने, तो गोले को आप इस तरीके से ऊपर से काट लीजिए। ये देखिए इस तरीके से आप इसकी कैप निकाल लीजिए। थोड़ा ध्यान से कीजिएगा, थोड़ा हार्ड होता है, हाथ मत काट लीजिएगा, तो ध्यान से कीजिए और चेक कीजिए अंदर से ठीक है ना, बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। कई बार गोला खरीदते तो अंदर से ख़राब भी होता है। तो ये हम इसकी कैप भी संभाल कर रखेंगे और सारे जो हमने नारियल रखे थे इन्हें हम अब ये जो हमने मिश्रण बनाया था ना मिक्स करके, इसमें भर देंगे। तो अब अच्छे से आप तो सारा जो भी हमने मिश्रण बनाया था हमने एक नारियल में डाल दिया। तो आप सारे जो भी आपको 4 गोले या 5 गोले जितने भी लगेंगे ले लीजिए और भर के रख दीजिए। और इनकी जो टोपियां हैं, जो हमने कैप्स रखी थी, वो भी हमें चाहिए होंगी। अब हमें आटा चाहिए जो गूंद कर हमने पहले से तैयार करके रखा हुआ है। तो आटे की आपने मोटी सी रोटी बनानी है, अच्छे से मोटी रोटी बनाइए और ये कैप जिस नारियल की थी उस पर लगाइए, इस तरह से अच्छे से फिक्स कीजिए दबाकर। और रोटी से जो हमने बेल कर रखी है मोटी रोटी से, इसे अच्छे से बंद कर दीजिए, पूरा सील कर दीजिए और खींच कर अच्छे से आपने बंद करना है। बिल्कुल भी इसके अंदर एयर नहीं रहनी चाहिए, बस दबा दीजिए। ये देखिए इस तरीके से आप सारे गोले जो हैं कवर कर दीजिए और इन्हें सील कर दीजिए आटे से। अगर आप चाहें तो आप कोयलों पर भी इन्हें सेक सकते हैं, लेकिन हम अपनी किचन में इसे पका रहे हैं तो हम गैस पर रखेंगे जाली। आंच को पहले हमने कम करना है, क्योंकि तेज़ आंच पर हम अगर रोटी एकदम से जला लेंगे बाहरी हिस्सा तो हमारी रेसिपी अच्छी नहीं होगी। तो आपने क्या करना है, जाली रखनी है, कम आंच रखना है और डायरेक्टली फ्लेम पर नहीं, किनारों पर आप चारों गोलों को रख दीजिए। तो पहले आप किनारों पर रखिए ताकि जो है आंच डायरेक्टली ना लगे और इन्हें धीमी आंच पर आप अच्छे से पेशेंस के साथ पकाइए। हल्का हल्का सेक लगेगा जहाँ पर, तो आप पलट पलट कर घुमाते हुए इसे पकाइए ताकि अच्छे से इवनली कुकिंग हो। और जो है जो नारियल हमने अंदर लपेटा है वो अच्छे से सिक जाए। तो देखिए 15-20 मिनट इस तरह से आप घुमा घुमा कर सेकिए और फिर आपको लगे ना बाहरी हिस्सा जो है पकने लगा है काफ़ी अच्छे से, वो थोड़ा सख्त हो गया है, तो आप आँच को बढ़ाकर आप सेक लीजिए। इस तरह से हमने इसे सेकना है कि बाहरी हिस्सा लगभग जैसे बैंगन भूनते हैं उस तरह से आपको थोड़ा जला हुआ लगे। तो इसे अब हम अच्छे से तेज़ आंच पर सेक रहे हैं और आप एक एक करके पहले चारों को आपने इकट्ठा सेका है और अब मैं एक एक करके इसे तेज़ आंच पर सेक रही हूँ और अच्छे से मैंने इसे भून लिया है। तो हमारे भुना हुआ जो आटा है बाहरी हिस्सा अच्छे से गर्म है और बहुत अच्छे से अंदर गोलों की सिकाई हो गई है। और इसे हमने जब आप गर्म हो ना तो तब नहीं छीलना, क्योंकि अभी भी इसमें हीट है और हम चाहते हैं अच्छे से कुकिंग हो, गोले जो है अच्छे सिक जाएं, जो हमने अंदर सब चीज़ें डाली हैं वो भी अच्छे से सिक जाएं। तो जब ठंडा हो जाए, रूम टेम्परेचर पर आ जाए, तभी नारियल का आप बाहरी हिस्सा उतार दीजिए जो हमने लपेटा हुआ आटा। इस तरीके से आप करेंगे ना बहुत ईजीली जो है ये आटा जो है देखिए इस तरीके से हट जाएगा। कुछ आटा चिपक जाए तो उसे चाकू से आप इस तरीके से छुड़ा सकते हैं। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमने भून लिया है नारियल को और नारियल के अंदर जो हमने जितनी भी इंग्रेडिएंट्स ऐड की थी वो भी सिक गई हैं। अब रफली आप कोकोनट को इस तरीके से काट लीजिए। ये देखिए हमने इस कोकोनट भी काट लिया है और ये रूम टेम्परेचर पर भी आ गया है। तो आप क्या कीजिए, मिक्सी में डालिए थोड़ा थोड़ा करके, सारा तो साथ में हम मिक्सी में नहीं पीसेंगे, नहीं तो अच्छे से पीसेगा भी नहीं और मिक्सी भी ख़राब हो सकती है। तो आप थोड़ा थोड़ा लीजिए और बैचेस में इसे चार पांच बारी में अच्छे से पीस लीजिए और जितना बारीक पीसेंगे उतने अच्छे से हम लड्डू जोड़ पाएंगे। ये देखिए हमने बहुत अच्छे से बारीक पीस लिया है सारे मिश्रण को। तो अब हम इसके लड्डू बनाने वाले हैं। तो लड्डू बनाएंगे हम नारियल के गुड़ वाले। तो गुड़ को हमने पिघलाना है। कढ़ाई में आप थोड़ा सा पानी डालिए, दो बड़े चम्मच पानी डालिए, गुड़ डालिए। 300 से 400 ग्राम आप गुड़ ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा अच्छा लगता है तो 400 ग्राम, कम मीठा तो ढाई तीन सौ ग्राम आप गुड़ यूज़ कीजिए। गुड़ को आप मेल्ट कर लीजिए और देखिए गुड़ अच्छे से गर्म हो गया, मेल्ट हो गया और जो हमने पानी ऐड किया था वो भी लगभग इसमें दो चम्मच पानी मिलाया था वो भी सूख गया है। तो आप मिश्रण को गुड़ में मिला सकते हैं। तो ये देखिए मैंने बड़ी कढ़ाई ली है तो इसमें मैंने इसीलिए गुड़ पिघलाया कि मैं मिश्रण को इसमें ऐड कर दूं। गैस हमने बंद कर दी है। पहले देखिए गुड़ गर्म है तो आप इसे किसी स्पैचुला से मिक्स कीजिए और गैस से उतार लीजिए। और जब मिश्रण हल्का गर्म हो कि आप छू सकें, ठंडा नहीं करना है, नहीं तो ऐसे ही बड़ा-बड़ा जम जाएगा। हल्का गर्म हो कि आप इसे छू सकें तो आप इसके फ़ौरन हाथ से इस तरह से मिक्स करते हुए छोटे-छोटे लड्डू बना लीजिए। ये देखिए नारियल के बहुत ही आसान हमारे लड्डू जो है रेडी हो गए। बनाने का तरीका बड़ा यूनिक है और ये बड़े गुणों की खान है। अगर आपकी कमर में दर्द रहती है, घुटनों में, जोड़ों में स्पेशली दर्द रहती है और आपकी याददाश्त कमज़ोर हो रही है तो उसके लिए बहुत ही रामबाण औषधि है। बच्चों के एग्ज़ाम आ रहे हैं ना, आप ये बच्चों को खिलाएंगे ना तो बच्चे स्वाद से तो खाएंगे ही, बल्कि उनकी मेमोरी के लिए भी बहुत अच्छा है। उम्मीद करती हूँ आपको यूनिक रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो दोस्तों में शेयर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।